मुख्यमंत्री ने आज शासकीय आवास पर अधिकारियों के साथ श्रमिकों के बचाव के लिए चल रहे रेस्क्यू कार्यों की समीक्षा की। इस दौरान मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को निर्देशित किया कि रेस्क्यू ऑपरेशन में आ रही बाधाओं से निपटने के लिए हर आवश्यक कदम उठाए जाएं। विश्व प्रसिद्ध श्री बदरीनाथ धाम के कपाट श्री बदरीनाथ केदारनाथ मंदिर समिति अध्यक्ष अजेंद्र अजय की उपस्थिति में आज शनिवार अपराह्न तीन बजकर तैंतीस मिनट पर पूजा अर्चना पश्चात कार्तिक शुक्ल षष्ठी श्रावण नक्षत्र में शीतकाल हेतु बंद हो गए हैं। कुछ दिन पहले हुई बर्फबारी के बाद कपाट बंद होने के दौरान आज मौसम साफ रहा। दिन में धूप खिली रही, यद्यपि दूर चोटियों पर बर्फ साफ देखी जा सकती है। उत्तराखंड में लोक निर्माण विभाग के अजब गजब कारनामे लगातार देखने को मिल रहे हैं, जिसमें कार्यों की अनियमितताएं तो सामने आ ही रही हैं, साथ ही पुलों व सड़कों की गुणवत्ता को लेकर भी खबरें सामने आ रही हैं। हालांकि उत्तराखंड की जागरूक जनता इसको लेकर लगातार आवाज उठाती आई है, बावजूद इसके अफसरशाही रवैया लाखों का बजट ठिकाने लगाने में कोई गुरहेज नहीं करता, चाहे उनके द्वारा किए गए कार्यों का लाभ आमजन को मिले या नहीं।
और इन्होंने आज बीडीसी क्षेत्र पंचायत की मीटिंग में ये मुद्दा उठाया गया था। अभी कुछ दिन पहले मीटिंग हुई थी, तब इन्होंने गाँव वालों को संतुष्ट करने के लिए ये थोड़ा बहुत पेचवर्क कार्य करा। पेचवर्क कार्य भी ऐसा करा इन्होंने कि वो बिल्कुल उंगली से उखड़ रहा है। हम शासन प्रशासन से यही मांग करते हैं गुणवत्ता की तरह सही कार्य हो और जब तक शासन प्रशासन विभाग के अधिकारी यहाँ पर नहीं आते हम ये काम नहीं होने देंगे।
विभाग से ये प्रार्थना है हमारी और आप लोगों के माध्यम से विभाग से ये मांग है कि जो काम हो ठीक हो। यहाँ पे जब तक हमें लिखित आश्वासन नहीं मिला कि ये सड़क बढ़िया ढंग से क्वालिटी बढ़िया और पूरी ना बने जब तक, तब तक हम काम नहीं चलने देंगे।
पर्यटन नगरी में ब्रिटिश काल से चली आ रही केक मिक्सिंग समारोह आज भी चला आ रहा है। इस परंपरा का निर्वहन करते हुए जेपी रेसिडेंसी मैन्योर में क्रिसमस केक मिक्सिंग समारोह आयोजित किया गया, जिसमें बतौर मुख्य अतिथि अंग्रेजी लेखक गणेश शैली ने कार्यक्रम का शुभारंभ किया। गणेश शैली ने कहा कि यह परंपरा ब्रिटिश काल से चली आ रही है, जो शरद ऋतु में आयोजित की जाती है और इस केक में विभिन्न प्रकार के सूखे मेवे और विभिन्न प्रकार की शराब मिलाई जाती है।
ये हर साल एक आयोजन हम करते हैं अपने रेगुलर गेस्ट और मसूरी के और देहरादून के जितने भी हमारे नोन फेसेस हैं उनको बुलाते हैं। एक फेस्टिव सीज़न का आगाज़ है केक मिक्सिंग से, जो बड़े सालों से चल रहा है, एक परंपरा है, तो उसको हमने कंटिन्यू किया है। एंड thank you आपके लिए भी, सबके लिए भी यहाँ आने के लिए।
तो ये केक मिक्सिंग जो आज यहाँ हुई है, इसका कब ये ओपन होगा?
ये केक अभी थोड़ा प्रिजर्व होगा, उसके बाद फर्स्ट वीक ऑफ दिसंबर में शेफ इसके केक बनाएगा एंड then Christmas से पहले we will selling it at our old baker also and then Christmas buffet, new year buffet, उसमें हम गेस्ट के लिए ये सर्व करेंगे।
डोईवाला स्थित सरकारी शुगर मिल का पराई सत्र 22 नवंबर से शुरू होने जा रहा है, जिसको लेकर मिल प्रशासन पूरी तरह तैयारियों में जुट गया है। बता दें कि मिल प्रशासन ने इस बार गन्ना पेराई का लक्ष्य लगभग तीस हजार कुंटल रखा है। साथ ही सभी गन्ना सेंटरों को भी ऑनलाइन कर दिया गया है।
इस बार ऐसी परिस्थितियाँ लग रही हैं कि हम 30 लाख कुंटल के आसपास हमें गन्ना मिलेगा और हमारी समस्त तैयारियाँ पूर्ण हो चुकी हैं और इस बार विगत वर्षों की अपेक्षा किसान भाइयों के लिए जो है अच्छी यहाँ पे सुविधाएँ रहेंगी। इस बार किसानों के हित के लिए जो है हमने सारे सेंटर्स को इलेक्ट्रॉनिक कर दिया है, ऑनलाइन कर दिया है। तो इस प्रकार जो विगत वर्षों में समस्याओं का को का जो इनको समाधान हमने कर दिया है और जो भी इनकी डिमांड्स थी, जैसे किसान भवन की है या फिर यहाँ पे कैंटीन की है, तो जो भी इनकी विगत वर्षों की अपेक्षाएँ थी उसके अनुसार हमने पूरी तैयारी कर।